नमस्कार प्यारे बच्चों, सभी का स्वागत है BSc PRO CLASSES में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मोस्ट क्वेश्चन की, और वो भी अपना बीएससी फर्स्ट ईयर का जो पेपर फर्स्ट है, पेपर फर्स्ट discretemathematics, ठीक है, डीएम विभेद गणित की हम बात करेंगे, discretemathematics की। देखो यहाँ पे मेरी बात को ध्यान से सुनना, कई बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने बीएससी फर्स्ट ईयर में अभी तक कुछ उठा के देखा नहीं है और 21 तारीख से उनका पेपर है। अब वो ये कह रहे हैं कि सर हम क्या करें, हम किस तरीके से इसको पढ़ें। मेरे प्यारे लाडले बच्चों, मेरी बात को ध्यान से सुनो। यहाँ पे जितने बच्चे हैं ना, जिन्होंने बीएससी फर्स्ट ईयर में कुछ नहीं पढ़ा, पेपर फर्स्ट उनके लिए वरदान साबित है। और ये मान के चलो कि आज के इस लेक्चर को अगर पूरा देखा, जो क्वेश्चंस मैं बताने वाला हूं, अगर ये सारे पढ़े आपने, तो शायद ये है कि 40 में से अभी भी 4 से 5 दिन के अंदर 40 में से 40 नंबर भी आप ला सकते हो discretemathematics के अंदर। इतना सिंपल पेपर है ये वाला। करें स्टार्ट, फालतू का टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं। चलो, और 2-3 सवाल हैं यार जो मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं बच्चों के। सुनो मेरी बात, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं कि सर ये मोस्ट क्वेश्चन वाली वीडियो है, ये कहाँ मिलती है, हमें तो ये मिलती नहीं है, हम तो इसको ढूंढते रह जाते हैं। देखो, सबसे पहली बात तो अपना टेलीग्राम चैनल है BSc PRO CLASSES के नाम से, ठीक है, BSc PRO CLASSES, ठीक है। उसके बाद में सेकंड नंबर पे अपना यूट्यूब चैनल जिस पर वीडियो देख रहे हो BSc PRO CLASSES के नाम से, वहां पर एक प्लेलिस्ट मैं बना दूंगा और उस प्लेलिस्ट के अंदर BSc first year most question के नाम से एक पीडीएफ दिखेगी, सॉरी प्लेलिस्ट, और प्लेलिस्ट में 3-4 वीडियो रहेंगी, तो उस वीडियो को आप आराम देख सकते हैं ना, वहां पे आपको पूरी वीडियो मिल जाएंगी जो भी आपकी बीएससी फर्स्ट ईयर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियोस हैं मैथमेटिक्स की, ताकि आपको ढूंढने में आसानी रहे। और एक बात ध्यान सुनना, अब आपको मैं एक क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूं, ठीक है, 16 या 17 तारीख को आपको पेपर में क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसके बाद में कोई भी बच्चा मतलब कॉल ना करे, क्योंकि मैं बिल्कुल फ्री नहीं हूं, मैं बिल्कुल बिजी हूं। और जो भी मैंने आपको बीएससी फर्स्ट ईयर में तीनों पेपरों में करवाया है, ये मैंने डाला है कंटेंट, वही बच्चे आराम से उस कंटेंट को पढ़ें। और जो मैं गाइडेंस वीडियो बना रहा हूं आपके लिए, इन सभी वीडियोस को देखकर और प्रॉपर तरीके से डिसीजन ले कि अब मुझे क्या करना है और किस तरीके से पढ़ाई करनी है। कॉल वगैरह कुछ ना करें, क्योंकि वही बात है ना, कॉल करना बड़ी बात नहीं है, लेकिन मैं अटेंड नहीं करूंगा उसको, कभी एक आध का अटेंड कर लिया, एक आध का नहीं करा, ठीक है, मैं बिल्कुल बिजी हूँ उस टाइम पे। इसी टाइम पे आप मुझे कॉल ना ही करें तो ही बेस्ट रहेगा। अपनी सेल्फ स्टडी करें और ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ उसको पूरा देख लो, ताकि मैं सब कुछ बताऊंगा इसके अंदर, ताकि आपके मन में कोई बात रही नहीं जाएगी कि कोई मेरे से पूछनी हो। बात क्लियर है ना? चलो ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं हम यूनिट नंबर फर्स्ट की।
एक काम करना, यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर सभी के पास में सोल्ड पेपर है ना, सोल्ड पेपर ले आना भैया जिसके पास में नहीं हो। और पूरी ये जो बुक है आपका पेपर फर्स्ट है, पूरी बुक जो है सोल्ड पेपर के अंदर से आएगी। एकमात्र पूरा बीएससी का ऐसा पेपर है जो सोल्ड पेपर के अंदर से बनता है। कंप्लीट मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूं मैं, मैथमेटिक्स का कंप्लीट पेपर सोल्ड पेपर में से बनता है बीएससी फर्स्ट ईयर का, जिसका नाम है discretemathematics. मैं कुछ क्वेश्चंस के आपको दे रहा हूं कुछ उदाहरण कि भाई ऐसे क्वेश्चंस आपको करने हैं, वो क्वेश्चन जो मैं बताऊंगा तो करने करने हैं आपको, लेकिन मेरी मानो ना तो जो आपका सोल्ड पेपर है उसके अंदर जितने भी क्वेश्चन यूनिट नंबर फर्स्ट में है, सेकंड में है, थर्ड में है, फोर्थ में, फिफ्थ में है, अगर आप आराम से कर लेते हो चार पांच दिन के अंदर, और उनको समझने के लिए कई बच्चे कहते हैं सर उनको समझने के लिए हम क्या करें, वो समझ नहीं पा रहे हैं। प्रॉपर वीडियोस अपने एप्लीकेशन के ऊपर डली हुई हैं, एप्लीकेशन का नाम बीपी क्लासेज है, कोर्स भी इस टाइम पे टू डबल नाइन के अंदर है। लेना चाहो तो आपकी इच्छा है ना, बाकी खुद से भी पढ़ सकते हो, नोट्स से पढ़ सकते हो, नोट्स भी अपने टेलीग्राम पे डले हुए हैं। ठीक है, मैं आपको बता दूं यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर देखो सबसे पहले तीन टॉपिक हैं जहां से आपका क्वेश्चन बनेगा आठ नंबर का। मैंने आपको करवाया है भैया सेट, समुच्चय करवाया है, तो सेट के अंदर से पहला क्वेश्चन बनने का full out of full chance कौन सा है बता सकते हो मेरे को आप? पहला क्वेश्चन है आपका जो है अपना नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं ना अपने समुच्चय के प्रूफ करने के कि एल एच एस बराबर आप आर एच एस प्रूफ करिए, एक सवाल तो वो हो गया आपका। दूसरा है गणितीय आगमन सिद्धांत, mathematical induction, principle of mathematical induction, गणितीय आगमन सिद्धांत। थर्ड नंबर है मेरे पास में आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत, आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत। अरे वो स्कूल वाले कि इतने इतने मैथ्स पढ़ते हैं, इतने इंग्लिश पढ़ते हैं, इतने वो पढ़ते हैं, तो ये तीनों क्वेश्चंस में से आपको आठ नंबर का मैटर देखने को मिलेगा। आठ नंबर का जो मैटर है वो देखने को आपको मिलेगा। ठीक है, तो एक काम करता हूं मैं और फटाफट से मैं आपको कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो इंडिकेट कर रहा हूं, उन सभी क्वेश्चंस को आपको करने हैं और वो सारे क्वेश्चंस मैं अपने सोल्ड पेपर के अंदर से आपको दिखा रहा हूं, क्योंकि लिखने से मतलब नहीं है, क्योंकि मैं क्या कह रहा हूं, जो मैं क्वेश्चन से टिक करवा रहा हूं ना सोल्ड पेपर के अंदर, वो सारे क्वेश्चन करने हैं, से बाहर पेपर जाने का चांस नहीं है, ये मान के चलो। और जिन्होंने पूरा पढ़ रखा है वो बच्चे पूरे पढ़ लेंगे आराम से। तीनों बता दिया मैंने टॉपिक कौन कौन से हैं। अब एक बार ध्यान से देखना, अपने सोल्व पेपर पार्ट थ्री हो साठ हो, कोई सा भी हो, उसके अंदर फटाफट से जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूं आपको वो सारे क्वेश्चन टिक लगा लो भैया, वहीं से आपका पेपर बनेगा। क्या बोला मैंने, समझ में आ गया ना आपको? ठीक है, चलो।
हाँ भाई, तो क्वेश्चन आपको थोड़े साफ नहीं दिखे होंगे, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूं कि ये जो मेरे पास में ये तो पार्थ है, ठीक है। अगर आपके पास पार्थ है तो कोई दिक्कत नहीं, सारथी से भी काम चल जाएगा आपका। देखो आपको यहाँ पर दो तरीके हैं, यहाँ पे यूनिट नंबर फर्स्ट में है वो दो पार्ट है, एक तो है मेरे पास में समुच्चय, एक है मेरे पास में संबंध, जिसको अपन बोलते हैं रिलेशन, ठीक है। तो अपन ने पोर्शन किया है समुच्चय वाला, सेट वाला, यहाँ से अपना आठ नंबर का मैटर मिलेगा आपको। सुनो देखो यहाँ पे ये पहला क्वेश्चन आपको नहीं करना। सेकंड क्वेश्चन जो है ना वो आपका है आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से। कहां से है? आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत। ये जो पट्टी चल रही है इसको भी मैं हटा देता हूँ, ये एक मिनट रुको। हाँ भाई, तो ये आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से जहां पे बताया गया है कि इस कॉलेज में इतने बच्चे हैं, इतने हिंदी पढ़ते हैं, इतने इंग्लिश पढ़ते हैं, ये सवाल आपको करना है। उसके बाद में अपना आप सवाल देख सकते हो, गणितीय आगमन सिद्धांत से ये चीज आपको प्रूफ करनी है, एन अपॉन में टू एन प्लस वन। सब कुछ दिख रहा है आप सभी को, ठीक है, प्रॉपर तरीके देख लेना भैया, थोड़ा बहुत दिख जाना चाहिए बस, बाकी तो क्वेश्चन तो आपको पता ही है, मैंने सारे करवा रखे हैं नोट्स के अंदर भी। सेकंड क्वेश्चन मेरे पास में ये मापांक, ये फलन वाला क्वेश्चन आप करना चाहो तो कर लेना, नहीं तो बाकी इसको छोड़ भी सकते हो, ठीक है, आपकी इच्छा हो तो कर लेना। बाकी उसके बाद में ये करना है आपको सवाल, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। उसके बाद वही अपना आविष्ट अपवर्जन सिद्धांत वाला आ गया, फिर उसके बाद में अपना वही गणितीय आगमन सिद्धांत वाला सवाल आ गया, ठीक है। उसके बाद में फिर आपका नीचे ये आपकी चीजें कुछ हैं, ये प्रूफ करने की हैं सेट के अंदर, तो ये भी आपको करना है, ठीक है। ये आपको नहीं करना है, मत करना। उसके बाद में ये सवाल आपको करना है प्रूफ करने का। अरे बहुत ही बहुत ही ईजी सवाल है इसके अंदर यार, ये मान के चलो कचरा है कचरा, ठीक है। अब उसके बाद थोड़ा सा मैं और नीचे करता हूँ, ये वाला सवाल वापस अपना आ, किससे है ये वाला सवाल, ये अपना आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से ही, वही अपना। उसके बाद में फिर मेरे पास में ये मत करना, ये भी मत करना। फिर ये सवाल आपको दिख रहे हैं साफ साफ, ये गणितीय आगमन सिद्धांत से दिख रहा है आपको, ठीक है। उसके बाद में फिर ये वही सवाल अपने गणितीय आगमन सिद्धांत से, ठीक है। उसके बाद में ये गणितीय आगमन सिद्धांत से, ये आपका आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत है, लो है, लो को प्रूफ करवा रहा है, लो को मैंने प्रूफ कर कैसे करते हैं वो मैंने आपको सिखा दिया है। उसके बाद फिर गणितीय वो आविष्टि अपवर्जन सिद्धांत से मेरे पास में सवाल आ गया, ठीक है, ये मत करना, फिर वही प्रूफ करने वाला। कहने का मतलब वही तीन सवाल हैं, घुमा फिरा कर उन तीनों सवालों को ही बार बार रिपीट कर रहे हैं। आप उन तीनों सवालों के एक एक क्वेश्चन समझ लोगे, मुश्किल से एक घंटे दो घंटे का काम है। दो घंटे के अंदर, मात्र दो घंटे के अंदर आप यूनिट नंबर फर्स्ट को पढ़ सकते हो, अगर आपकी पढ़ने की इच्छा होगी और वास्तविकता में आपको पढ़ाई करने का मन है तो। नहीं बाकी तो फिर कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। और जितने हो सकते हैं उतने सवाल आप करके जाना, और हो सके तो आप पूरे कर जाना जितने मैं बताए थे आपको, ठीक है। तो यहां तक आपको करना है। उसके बाद अब मैं आपको यूनिट नंबर सेकंड में थोड़ा बहुत गाइड कर देता हूं, और यूनिट नंबर सेकंड के अंदर भी मैं क्वेश्चन आपको टिक लगवाऊंगा। यही पढ़ के जाने हैं, पूरा पेपर आपका यहीं से आएगा। विश्वास नहीं हो तो पेपर आने के बाद देख लेना, और वास्तविकता में अगर पेपर बहुत टफ बन गया तो फिर उसमें मेरी कोई गारंटी नहीं है, और उसमें किसी टीचर की गारंटी होती भी नहीं है। मैं तो आपको प्रॉपर गाइड तो कर रहा हूं कम से कम, ठीक है। चलो।
अब देखो प्यारे बच्चों, यूनिट नंबर फर्स्ट का पूरा मैटर बता दिया मैंने कंप्लीट, ठीक है। और इसको लिखने की आवश्यकता नहीं है और मैं आपको कोई पीडीएफ सेंड नहीं करूंगा इस वाले पेपर की, क्योंकि इसमें मैंने आपको कुछ लिखवाया तो है नहीं वैसे भी, ठीक है। तो आपके पास सोल्ड पेपर होगा, 99% बच्चों के पास में नहीं है तो ले आना, मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है कि मैं आपको इसकी पीडीएफ भी बना के दूं। बच्चे के हक से मांगते हैं, भैया कोई हक नहीं है, सीधी सी बात है, ठीक है। अब सुनो मेरी बात, हम बात करते हैं यूनिट नंबर सेकंड की। अब यूनिट नंबर सेकंड है, इसमें क्या है, कंप्लीट जो पार्ट है ना, ये है बूलियन एल्जेब्रा का, बीज, अपनी बूलियन बीजगणित का। मैं क्या कह रहा हूं, मेरी बात सुन रहे हो आप? सारथी के अंदर, या फिर पार्थ बोल लो, मेरे पास पार्थ है, पार्थ के अंदर मात्र नौ सवाल हैं, मात्र नौ क्वेश्चन है, वो नौ क्वेश्चन, और वो नौ क्वेश्चंस के अंदर से आपका आठ नंबर का मैटर मिल जाएगा कंप्लीट, आठ नंबर का मैटर। आठ नहीं बारह या मतलब आठ से ज्यादा का ही मिलेगा, लेकिन करना आपको आठ का ही है, आपको करना आठ का ही है। तो ये आपको मिल जाएगा अपने पार्थ के अंदर से। अरे सौ परसेंट मिलेगा यार। और बाकी अब देखो इसमें क्या है कि जो इनके आंसर्स है ना, थोड़े कॉम्प्लिकेटेड है, हलवा तो नहीं है, सीखने पड़ेंगे। तो अगर चाहो तो अपने एप्लीकेशन पर डले हुए हैं यूनिट नंबर सेकंड के कंप्लीट सॉल्यूशंस, तो आप वहां से उनको परचेज करके पढ़ सकते हो। और प्राइस इतनी ज़्यादा नहीं है, दो सौ ढाई सौ रुपये है मुश्किल से। मतलब पेपर आपका क्लियर हो सकता है दो सौ ढाई सौ रुपये के अंदर। नहीं वैसे तो आप वैसे भी एक पेपर के, दो पेपर के दो हज़ार चार हज़ार देने को तैयार हो, और कहीं ना दे भी दिए हैं, लुट लिए, लुट गए पैसे भी। ठीक है, चलो छोड़ो उस बात को, वो आपका मैटर है, आप अपने हिसाब से कर लेना। चलो ठीक है, तो अब क्वेश्चन कौन कौन से हैं, कौन कौन से क्वेश्चन हमें करने हैं भैया? सीधी सी बात है, सीधी बात नो बकवास। कौन कौन से सवाल हैं ये आपके सामने है, देखो भैया आ जाओ, मैं दिखा देता हूं आपको सारे सवाल। ये मैंने आपके सामने सवाल रख दिए हैं, एक बार आप सवालों को देख लीजिएगा, थोड़ी नजर फेरिए और मजा आ जाएगा आपको। कंप्लीट करने हैं यार, इसमें एक भी सवाल एक दो सवाल छोड़ने हैं, बाकी सारे करने हैं। देखो यहाँ पे पहला सवाल, दूसरा, तीसरा, ठीक है, ये छोड़ देना, इसको छोड़ देना, चौथा हो गया, ये ये भी करना है, पांचवा, ये ये छोड़ देना आप, ठीक है। उसके बाद में ये भी करना है, ये भी करना है, और आप खुद देख सकते हो कि कुछ सवाल तो ऐसे हैं जो बार बार रिपीट होते हैं और दिखने में बहुत सुंदर हैं, तो वो बार बार रिपीट भी हो जाते हैं। ये सवाल करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी करना है, और ये आपका खत्म। अब बताओ आप, ये मान के चलो कि मुश्किल से दो ढाई घंटे इस वाले पेपर को, मतलब इस वाले यूनिट को करने में लगेंगे। मुश्किल से दो या तीन दिन के अंदर पूरी बुक को पढ़ सकते हो आप, रट सकते हो, पढ़ने की छोड़ो रट सकते हो, ऐसा पेपर है ये, और आपको नंबर दिलाएगा फ्री फोकट के, ठीक है। तो ये अपना यूनिट नंबर सेकंड का मामला है। क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं, ऐसी बात नहीं है, थोड़ा बहुत हिंट आपको दिख ही जाएगा, और नोट्स में भी आपको सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, तो आप वहां से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। थोड़ी बहुत मेहनत करना भी सीखो, सीधा पका पकाया नहीं मिलेगा आपको। और नोट्स की पीडीएफ मत मांगना मेरे से कॉल करके, पीडीएफ कहाँ है, कहाँ डालोगे, कब डालोगे, क्या करोगे, ठीक है, सब कुछ मैंने बता दिया वीडियो के अंदर। कॉल कोई करे नहीं करेगा पीडीएफ के लिए कि पीडीएफ कहाँ है। पीडीएफ बनाओ खुद, अगर बनानी हो तो आपको, नहीं बाकी तो आपको दिख रहा है साफ साफ, पार्थ आपके पास है ही, क्या करोगे पीडीएफ बना के, ठीक है। चलते हैं यूनिट नंबर थर्ड के ऊपर। अब मिलेगा बम्पर ऑफर आपको थर्ड के अंदर। हाँ भाई, अब बात करते हैं हम यूनिट नंबर थर्ड की। यूनिट नंबर थर्ड एक ऐसी यूनिट है जिसको बच्चा 30 मिनट के अंदर कर सकता है, मात्र 30 मिनट के अंदर अंदर, और उसके 8 नंबर कहीं पे जाने वाले नहीं है। और बताओ, 8 नंबर का मा-, मामला पूरा। इसके अंदर मैं जो टिक लगवा रहा हूँ वो कर लेना। और भाई देखो, एक बात बताऊँ आपको, हकीकत बोल रहा हूँ आपको, ध्यान सुनना मेरी बात। ये सारे क्वेश्चन जो बता रहा हूँ ना, अनुमानित है, ये वर्ड बोल दूं मैं, फिर बाद में बोलते हैं कि सर आपने जो बताया उसमें से पेपर नहीं मिला, और जब पेपर मिल जाता है तो कुछ बोलते नहीं, और पेपर नहीं मिलता तो ऊपर से गाली देते हैं बच्चे। तो मैं पहले बोल दूं यार इस चीज़ को, ठीक है। और आप इतने समझदार हो कि किसी टीचर से आप ऐसे बुरा व्यवहार करते हो यार, अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। एक, एक सिंपल सी बात बोलता हूँ आपको, सुनना मेरी बात। मैंने आपको पेपर बताए, क्वेश्चन बताए, मेहनत कर रहा हूँ आपके लिए, ठीक है। टाइम तो लग रहा है इसके अंदर भी, और पहले सोचना समझना पड़ता है क्वेश्चंस के लिए। एक छोटी सी बात पूछता हूँ, अगर सपोज that आप पे किसी एग्जाम की तैयारी करते हो, एसएससी की और यूपीएससी की मान लो, यूपीएससी में दृष्टि कोचिंग का नाम ले लो, एसएससी में उत्कर्ष ले लो, उत्कर्ष अदर्स कोचिंग, काफ़ी कोचिंग है, आप इनको फीस दे देते हो। वो यूपीएससी में लगभग एक डेढ़ लाख रुपए और एसएससी में लगभग, आ, वही जितने भी हैं, फीस देने के बाद आपका सिलेक्शन नहीं होता, तो फिर इनको भी गाली देते हो कि आप? यहाँ पे आप दे नहीं सकते ना गालियाँ, क्योंकि जितनी दोगे ना उससे डबल मिलेंगी आपको वापस। क्योंकि यहाँ पर वो सीन है कि भैया आपने कोर्स के पैसे दिए हैं, अब सिलेक्शन आपका हो ना हो मुझे क्या मतलब है। साहब बोलती हैं सुखी रहती हैं, और मैं भी आपको ये बोल रहा हूँ, आपने कोर्स के पैसे दिए हैं, उतना मैं आपको दे रहा हूँ, बाकी आप फेल हो पास हो, आपका पेपर सही गया है, अच्छा गया है, नहीं गया है, डिपेंडेंसी आपके ऊपर डिपेंड करती है ना, ठीक है ना। जितना पढ़ोगे उतना अच्छा रहेगा, तो फालतू चीजों पे ध्यान मत देना। चलो अभी यूनिट नंबर थर्ड की बात करते हैं। इसके अंदर बता देता हूँ आपको कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, डायरेक्ट वही क्वेश्चन बताऊंगा आपको, आ जाओ। हाँ भाई देखो, तो यहाँ पे आप ध्यान देना, ये है आपके पास में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो आपको करना है। एक टेबल सीख लोगे, पूरी टेबल खुद बना लोगे, लेकिन इसको ध्यान से सीखना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि हलवा है, सीखना पड़ेगा, क्लास लेके सीखो। ये करना है, ये भी करना है, ये मत छोड़, छोड़ देना इसको, इसको भी छोड़ देना।
उसके बाद ये करना है, इसको छोड़ देना, ये करना है, ये भी नहीं करना है, छोड़ देना इसको, ठीक है। ये करना है, ये क्वेश्चन आप चाहो एक बार आप देख लेना, ये नाइन्थ क्लास का क्वेश्चन है, नाइन्थ या टेंथ क्लास का क्वेश्चन है, जो आप खुद भी पढ़कर याद कर सकते हो डायरेक्ट। अरे याद करोगे तो आपको ऑटोमेटिक याद आ जाएगा, नाइन्थ क्लास की बात है, मुझे पता है, ठीक है। और ये कर लेना, उसको छोड़ देना आप, ठीक है। उसके बाद इसको भी छोड़ देना, उसके बाद ये कर लेना सवाल। अरे दिख रहे दूर से सवाल यार, यही सवाल आएंगे एग्जाम के अंदर, और क्या बताऊं आपको इससे ज़्यादा। ये कर लेना, ये छोड़ देना, ये कर लेना, ये ये कर लेना, और ये छोड़ देना, ठीक है, इनको छोड़ देना आप। और ये मेरे पास में, ठीक है, और ये मेरे पास में क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इसको कर लेना, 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 और ये आपकी होगी यूनिट नंबर थर्ड। मुश्किल से इसके अंदर भी कितना टाइम लगेगा, शुरू के दो सवाल समझ लोगे ना, उसके बाद में तो आप ऐसे करोगे, देखो ठीक है, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, ऐसे करोगे। लेकिन पढ़ने में जो रहा बात अलग है, ठीक है। तो उस मुश्किल से इसको तीन घंटे में कर दोगे आप, तीन घंटे भी खाना लगेंगे इसके अंदर है, आधे घंटे के अंदर तो मेन बेसिक हो जाएगा, बाकी क्वेश्चन आप जितना करना चाहो उतना कर सकते हो, आधे घंटे का खेल है इसके अंदर मुश्किल से, ठीक है। अब चलते हैं हम यूनिट नंबर फोर्थ के ऊपर, आ जाओ फटाफट से। हाँ भाई, अब बात करते हैं यूनिट नंबर फोर्थ के अंदर। देखो मेरे पास कंप्लेन क्या आई है बच्चों की, वीडियो को अगर पूरा देखोगे ना मजा आ जाएगा आपको, आपकी सारी बातें क्लियर हो जाएंगी ऑटोमेटिक, ठीक है। मेरे से बच्चे एक बात कह रहे हैं कि सर एक बात बताइए, हमने क्या है कि unit number first second third को तो पढ़ लिया, लेकिन जब यूनिट नंबर फोर्थ को पढ़ते हैं ना तो हमें ये पता नहीं चलता कि हम पढ़े क्या, इसमें क्या करें, इसमें थ्योरी थ्योरी है, इसमें डेफिनेशन आएगी, मतलब आपने जो पीडीएफ से पढ़ा रखा है ना, तो हमें ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ पढ़ा नहीं रखा और हम इसमें से पढ़े क्या। मेरे प्यारे लाडले बच्चों, जो मैंने बुक की पीडीएफ से आपको यूनिट नंबर फोर्थ और फिफ्थ को पढ़ा रखा है, वही है उसके अंदर मैटर, और आपको वही पढ़ना पड़ेगा। ऐसा क्यों कह रहा हूं मैं, सुनो। यूनिट नंबर फोर्थ के अंदर से एक चार नंबर का सवाल एक अच्छा दावेदारी पेश करता है परिभाषा के लिए, डेफिनेशन के लिए, परिभाषा के लिए, चार नंबर का टॉपिक, और उसके अंदर कम से कम चार से पांच क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे अपन को सारथी में, अभी दिखाऊंगा मैं, जो केवल डेफिनेशन के ऊपर आए हुए हैं। सेकंड क्वेश्चन चार नंबर का यहां से आने का चांस रहता है कि कोई भी ग्राफ दे देगा, उसमें कितनी कोरे हैं, उसमें कितने एजेस हैं, एक्स वो जो भी है उसमें पूछता है अपने पास में, आ, बीच में पाथ पूछ लेगा, काफी चीजें हैं जो उसमें पूछता है वो, जो कि बहुत ही सिंपल है। थर्ड नंबर पे चार नंबर का सवाल बनने के चांस रहते हैं आपके ग्राफ से। एक अपना आता है भारित ग्राफ, हैवी ग्राफ।
मेथड है इसका पर्सनली। और एक चार नंबर का सवाल यहाँ से बनता है, क्योंकि मैंने आपको यूनिट नंबर फोर्थ पूरी करवाई है, दोनों पार्ट करवाए हैं इसके अंदर, आधे आधी नहीं करवाई है, पूरा ही है। यूनिट नंबर थर्ड भी लगभग थर्ड आधी थी, सेकंड पूरी थी और फोर्थ भी पूरी, फिफ्थ भी पूरी है आपकी, है ना। तो फोर्थ में पूरा मैटर करवाया मैंने आपको, तो पूरा ही पढ़ लेना, छोड़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कोई से भी सवाल आ सकता है एग्जाम के अंदर, कोई सा भी। तो जो मैंने करवाया है वही पढ़ना है, छोड़ना मत, एक्स्ट्रा दिमाग लगाओगे फालतू का पेपर बिगड़ जाएगा और पास यही पेपर करवाएगा, बाकी आप सेकंड और थर्ड पेपर के भरोसे पास नहीं हो सकते, क्योंकि मुझे पता है कि सौ में से 95% बच्चों ने पढ़ाई करी नहीं है ना, पास कहाँ से होंगे, कोर्स लेने थोड़ी पास होंगे। बच्चे कह रहे सर आपका कोर्स लिया था हमने, हम फेल हो गए। अरे कोर्स लेने थोड़ी पास हो जाओगे, पढ़ना तो पड़ेगा ना उसके लिए आपको, ठीक है। तो यहाँ पे ये सीन है, तो आपको मैं बता देता हूँ भाई डेफिनेशन कौन सी है, ठीक है। परिभाषा को नजरअंदाज मत करना, चार नंबर का सवाल आएगा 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 आएगा, पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है। भारित ग्राफ वगैरह जो भी है मैं कर, दिखा रहा हूँ ना आपको, ये मैटर आपको करना है। आ जाओ फटाफट से, देखो ये आपका मैटर है इसके अंदर कंप्लीट। ग्राफ थ्योरी है, ग्राफ प्रिंसिपल है, अपनी यूनिट नंबर फोर्थ का नाम है, और इसके अंदर प्रॉपर पूरे क्वेश्चंस हैं कि ग्राफ में ये आइलर ग्राफ क्यों कहते हैं, क्यों नहीं कहते हैं। अब बच्चे क्या है कि इस थ्योरी को देख के डरते हैं। मेरे प्यारे लाडले बच्चों, पहले बेसिक पढ़ लो जो मैंने पढ़ाया था, एक दो लेक्चर में बेसिक सीखोगे तो इसमें जो जो बात की हुई है उस बात को आप सीख सकोगे, और जितना भी इसमें याद होता है ना उतना लिख सकते हो। अब थ्योरी वाले सवाल में क्या चांस क्या बनते हैं, आपके नंबर नहीं करते, जितना आप लिखोगे ना उतने नंबर मिल जाएंगे आपको, तो घबराने की आवश्यकता है ही नहीं। थोड़ा सही भी लिख दो, थोड़ा गलत भी लिख दोगे तभी कोई दिक्कत नहीं है। थ्योरी लिखनी है, याद करनी थ्योरी को। उसके बाद एक क्वेश्चन हो गया, इसमें सारे सवाल करने हैं आपको। ये क्वेश्चन हो गया, इस तरीके के सवाल आते हैं एग्जाम के अंदर। ये हो गया आपका इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये सवाल हो गया नीचे वाला, ठीक है। सारे क्वेश्चन जितने भी आपके दिए गए हैं अपने सारथी के अंदर, पार्थ के अंदर, पूरे क्वेश्चन करने हैं और सारे मैंने आपको करवाए भी हैं, ठीक है। और आप चाहो तो इस वाले को आप छोड़ सकते हो, दिगिस्त्रा विधि आप चाहो तो, क्योंकि अपना इसका जैसा मेथड है ना भारित ग्राफ हैवी वाला, वही मेथड है सेम टू सेम, ठीक है। इसको छोड़ देना। अब डेफिनेशन देखोगे आप, देखो ये रही आपके पास डेफिनेशन, डेफिनेशन देखो ये रही ना, डेफिनेशन ये वाली हो गई, ठीक है। उसके बाद थ्योरम्स आ गई, ये क्वेश्चन आ गया मेरे पास में। उसके बाद ये अपना है डायरेक्टेड ग्राफ का क्वेश्चन आएगा, डायरेक्टेड ग्राफ का क्वेश्चन आएगा एग्जाम के अंदर, तो जो बता रहा हूँ उसको समझ लो। और ये भी फिर नहीं पढ़ा गया था तो छोड़ दो पढ़ा यार, कि सर आप तो सीधा सा बता दो। कई मेरे पास कॉल करके क्या बोलते हैं, गुरु जी सीधा सा बता दो, दो चार सवाल बता दो एग्जाम के अंदर जो आएंगे। मैं उनको एक ही बात बोलता हूँ, भैया सो जाओ आराम से, पढ़ाई पढ़ाई बस की बात नहीं है आपके। उसके बाद फिर देखो ये रहा अपना डेफिनेशन का सवाल आ गया, डेफिनेशन आएगी एग्जैक्ट आएगी। उसके बाद में फिर आपकी डेफिनेशन देखो ये रही कोने में, देखो पथ है, आइलर पथ है, भारित ग्राफ, समतलीय, मल्टी ग्राफ जो भी है, ठीक है। और फिर उसके बाद में फिर ये देखो डेफिनेशन आ गई वहाँ पे, ठीक है। तो डेफिनेशन का कितना बड़ा रोल है वो आपको दिख रहा है यहाँ पे। और ये वाला सवाल जो है ना, ये वाला सवाल ये करना है आपको, लघुत्तम दूरी वाला सवाल, ये वाला भारित ग्राफ का, ये वाला भी क्वेश्चन आपका।
सारे करवा दिए मैंने आपको ए टू जेड, ठीक है। उसके बाद में हम चलते हैं फिर यूनिट नंबर फिफ्थ के ऊपर। यूनिट नंबर फिफ्थ के अंदर भी आपको मैं डायरेक्ट बता देता हूँ कि ये मेरे पास में है अपना यूनिट नंबर फिफ्थ के अंदर सीधा सा सवाल है कि यहाँ पे थ्योरम्स आएंगी। क्या आएंगी? थ्योरम्स आएंगी जो आपको देखनी है। देखो मेरे पास में ट्री वाला पोर्शन इसमें मैंने करवाया है आपको, जो क्वेश्चन मैं टिक लगा रहा हूँ वो करने हैं आपको, ठीक है। पहला सवाल करना है, ठीक है, ये भी करना है आपको, करा दिए सारे सवाल, ठीक है। उसके बाद में ये वाला भी आपको करना है, बहुत ईजी है, इतना ईजी है कि आप सोच नहीं सकते हो। उसके बाद ये सवाल भी आपको करना है, वर्क्स की डेफिनेशन हो गई। उसके बाद में ये वाला सवाल भी आपको करना है, ठीक है। फोर्थ वाला सवाल भी आपको करना है, यहाँ पे नीचे दिया गया है, ठीक है। ये वाला भी करना है, और अरे सारे करने हैं इसमें, पूरे करवा रखे मैंने सारे के सारे, क्योंकि छोड़ना नहीं है सवाल। अब सवाल क्या छोड़ोगे इनके अंदर? अब जिन बच्चों ने पढ़ रखा है ना, इस थ्योरी को एक बार पढ़ लेंगे, इसको पढ़ लेंगे, अपनी इच्छा से अपने मन से लिख के आ सकते हैं थ्योरी को। और जो नहीं पढ़ते हैं उनका तो कोई इलाज ही नहीं है ना फिर। यहाँ पे फिर देखो डेफिनेशन आ गई मेरे पास में, डेफिनेशन कितनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद में सारे करवा रखे हैं यार, क्या है इनके अंदर। ए, एक मिनट का सवाल ये है, ठीक है, आपका एक मिनट का सवाल ये है, एक मिनट का सवाल ये है आपका, सारे सवाल एक एक मिनट के सवाल हैं, सारे करने हैं आपको इसमें कंप्लीट, ठीक है। इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, क्योंकि आप खुद देखो यार, ग्यारह ग्यारह सवाल तो मुश्किल से हैं, ग्यारह बारह सवाल इसके अंदर है। अगर आप ये भी नहीं कर सकते तो फिर मत करना भैया, कुछ नहीं होगा फिर आपसे, <laughs> ठीक है। तो ये मेरे पास आ गया आपका पूरा पोर्शन इलेवेंथ और ट्वेल्थ नंबर का। तो यहाँ तक आपको करना है। ये आपकी discretemathematics की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की क्लास है, जिसमें आपको मैंने एक एक क्वेश्चन बताया है कि ये करना है आपको, और उससे कम करोगे उतने नंबर आपके कम हो जाएंगे। इसमें रिस्क मत लेना, चालीस नंबर तीस नंबर इसमें खींच लोगे और मुश्किल से दस दस नंबर आपके उन पेपरों में आ जाएंगे, आप पास हो जाओगे भैया। पास की गारंटी, मतलब पास के लिए तो करवा रहा हूँ ये, बाकी जिनको परसेंटेज बनानी है वो बच्चे भी हालांकि पढ़ सकते हैं, लेकिन वो इन पे फोकस ना करें, वो अपना मैटर पूरा पढ़ लें जो मैंने पढ़ाया था आपको, ठीक है। तो ये आपका मामला है, देखो कंप्लीट ये हो गया, ये हो गया, सब कुछ दिख रहा है। पार्थ में से सारथी में से कुछ मत छोड़ना बस, और कोशिश करना कि दो हज़ार, हाँ एक इंपॉर्टेंट बात बताना बोल रहा हूं मैं, दो हज़ार बाईस की आप सारथी तेईस की लेके आना, आपके अठारह सत्रह की ये सारथी पार्थ पढ़ रहे होंगे और उसमें से सवाल मिले कि नहीं मिले, अरे भैया ऐसा मत करना, क्योंकि दो हज़ार बीस में इक्कीस में बाईस में सवाल आए हुए हैं, वो भी करने हैं आपको और वही पेपर में आएंगे आपके एग्जैक्ट। इस बात का ध्यान रखना, कहीं आप ऐसे मजे में ले जाओ सीरियसली, ठीक है, बात समझ रहे हो मेरी को? ठीक है भाई, चलो मैं अब तो इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, और जय श्री श्याम, राधे राधे, आ जाओ, ठीक है, धन्यवाद।